तो चलिए फ्रेंड्स, ढाबे से अच्छा आप paneer buttermasala घर पे किस तरीके से बनाएं वो हम आपको आज बताते हैं। बहुत ही मज़े की recipe है, एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा, नॉनवेज को भूल जाएंगे आप। तो इसे बनाने के लिए एक कढ़ाई गर्म होने के लिए रखें, इसमें थोड़ा सा तेल डालें, दो टेबल स्पून। उसके बाद बड़ी इलायची डाल दें, एक दालचीनी के दो टुकड़े डाल दें, आठ दस काली मिर्च के दाने डाल दें, तीन हरी इलायची डाल देंगे। जैसे ही मसाले चढ़ जाएंगे इसमें चार मीडियम साइज़ के प्याज डाल दें और बारह से पंद्रह कली लहसुन की डाल दें, एक इंच अदरक का टुकड़ा डाल देंगे, तीन सूखे लाल मिर्च डालेंगे। ये कश्मीरी लाल मिर्च है जो कि तीखे नहीं होते, इससे रंगत बहुत मज़े की आती है। ये हल्का सा फ्राई करने के बाद में दो से ढाई टेबल स्पून के करीब काजू के टुकड़े डाल दिए हमने। आप चाहें तो दस बारह साबुत भी ले सकते हैं। चार बड़े साइज़ के टमाटर ले लें और एक टीस्पून नमक डाल देंगे। सभी को अच्छे से मिक्स करके कवर कर देंगे। तकरीबन इसमें पकने में इसको आठ से दस मिनट का टाइम लगेगा स्लो फ्लेम पे। इसे साइड में रखते हैं। दूसरे पैन में वन फोर कप तेल डालते हैं। तेल गर्म हो जाएगा तो paneer के पीस डाल देंगे। paneer के पीस देखिए आप, बहुत ही बड़े बड़े से कट किए हैं और इसको इसी तरीके से बनाइएगा, आपको बहुत पसंद आएंगे। दोनों तरफ से लाइट गोल्डन कलर आने तक इसे फ्राई कर लेंगे मीडियम फ्लेम पे। अब हमने क्या करना है, इसे निकाल लेना है। उसके बाद पानी को गुनगुना करना है। हल्का गुनगुना हो जाएगा तो हाफ टी स्पून नमक डालेंगे, वन फोर टी स्पून इसमें हल्दी का पाउडर डालेंगे। गैस की फ्लेम ऑफ कर दें जब पानी गर्म हो जाए तो, और इसमें ये paneer को डिप करना है। इससे हल्दी का कलर भी आ जाएगा और इसके अंदर नमक थोड़ा सा अंदर जब paneer में नमक शामिल हो जाता है ना तो बहुत मज़े का बनता है। जब तक हमारे यहाँ पर प्याज टमाटर का जो हमने मिक्सचर बनाया था वो भी तैयार हो चुका है। गैस की फ्लेम ऑफ करके इसको ठंडा करके पीस ले। मैंने यहाँ पर गर्म ही इसे पीस लिया है। इधर कढ़ाई में हमने बटर डाला दो टेबल स्पून और दो टेबल स्पून तेल डाला है। यहाँ पर लाल मिर्च का पाउडर डाला है एक टेबल स्पून और वन फोर टी स्पून हल्दी का पाउडर डाला है, धनिया पाउडर डाला है एक टेबल स्पून, हाफ टी स्पून ज़ीरे का पाउडर डाला, हाफ टी स्पून गरम masala पाउडर डाल देंगे। ये मार्केट वाला गरम masala. गैस की फ्लेम बिल्कुल स्लो रखें। जब मसाले पक जाएंगे तो ये प्यूरी हम इसमें डाल देंगे, प्याज टमाटर काजू की जो प्यूरी है इसी में हमने लहसुन अदरक वगैरह सभी डाल दिया था। अब इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसे चार पाँच मिनट तक अच्छे से कुक करना है। तो जो जार में masala था उसे भी खंगालते हुए मैंने थोड़ा सा पानी के साथ निकाल लिया है और इसे चार पाँच मिनट तक अच्छे से कुक कर लिया है। जब मसाले बहुत अच्छे से पक जाएंगे तो हमने इसमें से पानी अलग कर देना है paneer में से, और paneer को इस तरीके से एक एक पीस इसके अंदर अरेंज कर देना है। पानी फेंक देना है आपने। देखिए कितना सॉफ्ट है हमारा paneer, क्योंकि हमने फ्राई करने के बाद इसे गर्म पानी में डाल दिया था। अब इसे हल्के हाथों से मिक्स करेंगे मसालों के साथ। सिर्फ एक मिनट तक आपने इसे इस मसालों के साथ भून लेना है। उसके बाद ग्रेवी के हिसाब से नमक डाल दें। नमक हमने दो बार इसमें डाला है तो थोड़ा सा सावधानी से डालिएगा। अब यहाँ पर हम इसमें डालेंगे फ्रेश क्रीम तकरीबन तीन टेबल स्पून। आप यहाँ पर दूध के ऊपर जो मलाई जमती है वो भी डाल सकते हैं। दो टीस्पून मैंने कसूरी मेथी का पाउडर डाल दिया है। इन सभी चीज़ों को और अच्छे से मिक्स कर लीजिए। इससे बहुत ही अच्छा टेक्सचर आएगा, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। तो सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद यहाँ पर गर्म पानी डाल दिया है। तो इसकी ग्रेवी थोड़ी थिक होती है, जैसी आपको रखना है उस हिसाब से पानी डालिए। तो यहाँ पर तकरीबन एक गिलास के करीब हमने पानी डाल दिया है।
पानी कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। उसके बाद पाँच मिनट के लिए इसे कवर कर दिया था बिल्कुल स्लो फ्लेम पे और ये paneer बन करके तैयार है। बहुत बहुत ज़्यादा टेस्टी बना था ये। आप इस recipe को एज इट इज़ ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आने वाली। हल्का सा हरा धनिया डाल दिया है गार्निश के लिए और इसे फटाफट से डिश आउट कर लेते हैं। आप इसे रोटी से खाएं, चावल के साथ खाएं, नान पराठों के साथ खाएं, सभी के साथ जाएगा ये। और यदि आप मेहमानों के लिए बना रहे हैं तो मेहमान आपकी ये डिश खाने के बाद तो फ़िदा हो जाएंगे और पूछेंगे ज़रूर कि आपने यहाँ इसे किस तरीके से ट्राई किया है, कैसे बनाया है। बहुत मज़ेदार बनता है। एक बार इस recipe को ट्राई कीजिए और अपना फीडबैक हमें ज़रूर दीजिएगा। recipe पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। हमारे चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आपको बहुत पसंद आने वाली है। ट्राई करने के बाद आप चाहें तो इसके फ़ोटो भी हमें इंस्टाग्राम पे टैग कर सकते हैं। तो मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में। दुआ में ज़रूर याद रखिएगा।